आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi guys, अभी हम एक क्वेश्चन करेंगे जो कह रहा है for all theta belonging to zero to pi by two show that cos of sin theta is greater than sin of cos theta. Okay, so हमें प्रूव करना है कि थीटा अगर जीरो से pi/2 के बीच है तो cos of sin theta बड़ा होता है sin of cos theta से। ओके, सो इसके लिए हम सबसे पहले हम ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं और हमारा point of interest zero to pi by two है तो हम सिर्फ zero to pi by two के बीच ग्राफ ड्रॉ करेंगे। Okay, so this is my y axis, this is my x axis, और मैं ट्राई करूँगा मैं इसको इकट्ठे ड्रॉ कर दूँ। Okay okay, then this is zero, this is also zero, and this is let's say pi by two and this is pi by two. Okay, तो ग्राफ कैसा दिखता है? यहाँ पे कुछ इस तरीके का दिखता है और ये हाईएस्ट पॉइंट इसका हाइट क्या होता है? वन। ओके, और ये कैसा दिखता है? वन से ज़ीरो आता हुआ। ओके फाइन, और ये क्या है? वन। अब थोड़ी बहुत एनालिसिस करते हैं। हम क्या एनालिसिस कर सकते हैं? सबसे पहली चीज़ हम ये देखेंगे, अगर थीटा ज़ीरो से pi/2 के बीच है तो sin theta कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है? ज़ीरो टू वन, क्योंकि ये मैक्स पॉइंट क्या है? One. So sin theta varies between one to zero. Okay, next thing क्या हम नोटिस कर सकते हैं कि cos theta भी ज़ीरो से वन के बीच वेरी कर रहा है यहाँ पे, क्योंकि थीटा जब ज़ीरो से pi/2 के बीच आ रहा है तो ये पूरा वन से ज़ीरो तक सारी वैल्यूज ले रहा है। ओके फाइन, अब हम फर्स्ट वाले पॉइंट को एक्सटेंड करते हैं। अगर sin theta ज़ीरो से वन के बीच लाई कर रहा है, so cos of sin theta, क्योंकि कॉस डिक्रीजिंग फंक्शन है तो इनइक्वालिटीज चेंज हो जाएगी, तो cos of one and this will be cos of zero. So ये क्या हो जाएगा? cos of sin theta कहाँ से कहाँ लाई करेगा? Cos of one to cos of zero. Cos of zero क्या होता है? वन। तो मतलब cos of sin theta cos one से वन तक वेरी करेगा। ओके, अब हम सेकेंड पॉइंट को एक्सटेंड करते हैं। cos theta ज़ीरो से वन के बीच है तो हम क्या करेंगे? sin theta दोनों तरफ लेंगे तो sin of cos theta would be equal to sin one to sin zero. यहाँ पे इनइक्वालिटी चेंज नहीं हो क्योंकि sin इंक्रीजिंग फंक्शन है। Okay, next sin zero is zero and this is sin of cos theta less than equal to sin one. Okay, इसका मतलब ये है कि इसका मतलब ये है कि जो हमारा cos ऑफ sin theta है वो कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, वन से लेकर cos वन तक। ओके, और जो हमारा sin ऑफ cos theta है वो कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, sin ऑफ वन से ज़ीरो तक। ओके, अब हम एक काम करते हैं, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। सो, अगर मैं लिखूं cos of sin theta minus sin of cos theta, so it would be one minus sin one, and यहाँ पे क्या हो जाएगा cos वन। ओके, और इसका मतलब ये कि ये जो क्वांटिटी है ये cos वन से लेकर वन माइनस sin वन के बीच है। फाइन। अच्छा, cos वन की वैल्यू क्या होगी, cos वन यहाँ कहीं होगा, वैल्यू पॉजिटिव है, ओके, ये भी पॉजिटिव है, यस। और वन माइनस साइन वन क्या होगा, one minus sine one, sine one तो हमेशा क्या होगा, यहाँ पे कुछ होगा साइन वन, ज़ीरो से वन के बीच लाइक साइन वन सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ वन में, तो ये क्या हो जाएगा, ये भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, मतलब इसका जो डिफरेंस है वो पॉजिटिव है। ओके, अब हम इस एक्सप्रेशन को देखते हैं, cos of sin theta greater than sin of cos theta. Okay, और अगर मैं sin ऑफ cos theta को एल एच एस में लाता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, cos of sin theta minus sin of cos theta is greater than zero. और ये हमने यहाँ पे प्रूव कर दिया है क्योंकि ये ग्रेटर दोनों पॉजिटिव क्वांटिटी है, मतलब ग्रेटर देन ज़ीरो है। So this expression turns out to be true and here we prove this.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।